इस वक्त हम सुपौल जिला के पिपरा प्रखंड अंतर्गत मौजूद हैं और आपको पता होगा कि आजकल कुछ हमारे बंधु लोग जो हैं वो केवल ये चीज़ खोजते रहते हैं कि कौन लड़की किसके साथ भाग गई, कौन लड़की कहाँ से आई, अ, कौन जो है भाग के शादी कर ली, मतलब यही चीज़ खोज के दिखाने के पीछे पड़े हुए हैं। मेरे साथ अभी वही लड़का मौजूद है जिनके ऊपर की एक लड़की आरोप लगा रही थी कि वो लड़का जो है मेरे साथ शादी किया और फिर हम हमको जो है छः चार साल तीन साल रखा है, उसके बाद दो बच्चा हुआ, एक पाँच साल का और एक कितना तीन साल का है। तो ये सब होने के बावजूद अब हमें रखने को तैयार नहीं है। तो मैं हम इनसे जानना चाहेंगे कि इस घटना की पूरी सच्चाई क्या है और हमारे साथ ये हैं इस विषय पे खास बातचीत करने के लिए। अ, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम संतोष मंडल हुआ।
संतोष जी, आपके ऊपर एक लड़की का आरोप है कि हमसे love मैरिज करके शादी किया, वो भी कोई शोरूम में गाड़ी लेने के बहाने में आपसे बातचीत शुरू हुआ और आप उनसे शादी कर ली और फिर शादी करने के बाद अब उनको क्यों नहीं रखना चाह रहे हैं?
जी, जो बात आप बोले कि शोरूम पे लड़की जो बयान दे रही है कि शोरूम पे मुलाकात हुई है, लड़की का कहना बिल्कुल गलत है।
हम्म।
हम सुपौल में रहते थे, वहाँ से हम मार्केट की ओर निकले और गमरिया मार्केट जब पहुँचे तो वहाँ पे लड़की पैरवी पाती का बात कर रही थी।
हम्म। हम्म।
जिस अभियान में तब हम इनसे बातचीत किए और नंबर का आदान प्रदान हुई।
हम्म।
हम सोचे कि मेरा भी कुछ काम था, आईटीआई कॉलेज में हमको एडमिशन करवाना था।
हम्म।
इसी दौरान जब उसका हम किसी दूसरे व्यक्ति से बात करते हुए देखे फ़ोन पे, तो हम उसका नंबर लिए।
हम्म।
हम हम उनको बोले कि देखिए हमको भी काम है, आईटीआई कॉलेज में हम एडमिशन लेंगे।
हम्म।
तो जब आप पैरवी पाती का बात कर रहे हैं तो वो कहा कि ठीक है आपका काम होगा, आप अपना नंबर दीजिए।
हम्म। यानी कि इससे पहले वो जो है कहीं किसी और से बातचीत कर रही थी कि हम आपका कोई काम करवा देंगे, मतलब किसी तरह का पैरवी पैगाम वाला काम वो पहले से कर रही थी।
हाँ हाँ, पहले से कर रहे थे।
हम्म।
वो भी उनका एक बहन है जिसका नाम चुन्नी देवी है, वो भी यही काम करती है।
हम्म। हम्म।
तो हम उनको अपना नंबर दिए। हम सोचे कि हमारा काम अच्छा कॉलेज में एडमिशन करवा देगी munni kumari.
हम्म।
तो उसने क्या किया, वो कहा कि कुछ पैसा खर्च होगा।
हम्म।
फ़ोन पे बात होना स्टार्ट हो गया उसी दिन से।
हम्म।
तो हम बोले ठीक है, जो पैसा लगेगा हम देंगे आपको पैसा।
हम्म।
तो उनको हम पैसा देना स्टार्ट कर दिए। कभी वो दस हज़ार, कभी पाँच हज़ार ऐसे करके अपने बहन के अकाउंट में और अपनी मम्मी के अकाउंट में वो मांगती थी।
हम्म।
और कुछ कैश भी उनको हम देते आए थे, क्योंकि हम सोचे कि इसके पास इतना अच्छे अच्छे आदमी है, मेरा कहीं ना कहीं एडमिशन करवा ही देगा।
हम्म। हम्म।
तो इसी अनुसार उनको हम पैसा देते गए। जब कुल मिला के दो ढाई लाख रुपए इनको हम तीन चार महीने में दे दिए, तब जा कर के हम उनको बोले कि munni kumari जो देखिए मेरा काम भी आप अच्छा कॉलेज में एडमिशन नहीं जब करवा रहे हैं तो मेरा पैसा वापस कर दीजिए। तो उन्हों हाँ उन्होंने क्या किया, जो तीन चार महीने के बाद हमसे आजिज़ होकर के, जब हम उसको पैसा मांग रहे थे तो आजिज़ होकर के उन्होंने क्या किया, जो एक दिन सारा प्लान करके और उन्होंने कहा कि ठीक है आप सुपौल मेरे रूम पे आइए, हम आपको पैसा देंगे।
दें।
हम्म।
यानी कि प्लानिंग पहले से था कि ऐसे ऐसे करना है और लड़का से शादी कर लेना है।
हाँ हाँ, उस उन लोगों का प्लानिंग जो है ना पहले से ही था, जिस बारे में हमको जानकारी एक भी परसेंट नहीं थी। तो हम उनके रूम पे पहुँचे तो इस जो मुख्य रूप से उन उनका मम्मी, लड़की का मम्मी पापा, उनका बहन, उनका भाई को हम पहचान रहे थे, बाद बाकी और जो व्यक्ति थे उनको हम नहीं पहचान रहे थे। सबों ने मिल करके हम पे संगीन मतलब पिस्टल के साथ जो है बोला कि कपड़ा खोलो। हमने जो शर्ट पैंट पहने हुए थे वो खोल दिए, टॉवल लपेटे हुए थे। वो कहा कि जो तुम इस लड़की से शादी करो, जो कि लड़की जो है पलंग पे अपने रूम में बैठी हुई थी। तो वहाँ पे हमसे ज़बरदस्ती शादी करवाया, जो कि फर्जी वीडियो अभी जो वायरल कर रही है लड़की। शादी होने के बाद जो हम अपने क्या किया, बाय फोर्स अपने बहन के साथ में हमको रूम में बंद कर दिया। रूम में बंद करने के बाद जो है एक दो रोज़ के बाद हम आए घर। हमने इस बात की जानकारी अपने गार्जियन को नहीं दिए। नहीं देने के पश्चात तो उस लड़की ने क्या किया, मेरे साथ ब्लैकमेल करना स्टार्ट कर दिया कि आप हमसे शादी किए हैं, आप जब मेरे यहाँ नहीं आते हैं, मेरे रूम पे नहीं आते तो आपके घर पे पहुँच जाएंगे।
हम्म। हम्म।
हम अपने समाज के डर के मारे वहाँ पे पहुँचना स्टार्ट कर दिए। जब वहाँ पे पहुँचना स्टार्ट कर दिए तो वो हमसे पैसा ऐंठने लगी फिर से।
फिर से। हम्म।
तो किसी महीना कुछ मांगती थी, किसी महीना कुछ, उस हिसाब से हम पैसा देते गए।
अच्छा, ये पैसा जो आप दे रहे थे तो ये इन हैंड कैश दे रहे थे या कि ट्रांजैक्शन से ऑनलाइन भी देते थे?
हाँ, ऑनलाइन देते थे नेट बैंकिंग के द्वारा, उसके मम्मी के अकाउंट में और उनके बहन के अकाउंट में।
ये सब प्रूफ आपके पास है कुछ?
हाँ, मेरे पास प्रूफ्ड है।
बिल्कुल ठीक।
जब देते देते हम परेशान हो गए उनसे, उनको बोले कि देखिए हम नॉर्मल फैमिली से बिलोंग करते हैं, हम इतना पैसा कहाँ कहाँ से आपको दे पाएंगे। उसने क्या किया फिर, वो कहा ठीक है जब नहीं दीजिएगा तो आपके हम घर पे पहुंच जाएंगे। तो हम वहाँ पे कुछ नहीं बोल पाए। हम बोले कि आपको आप घर पे पहुँच के क्या कीजिएगा, मेरा बेइज्जती गांव समाज में हो जाएगा। तो लड़की ने फिर से बात नहीं माना। उसने क्या किया, मेरे घर पे पहुंच गया और मेरे पूरे फैमिली को पूरे संगीन मामला में और दहेज एक्ट लगा करके हम पे थाना में एफ आई आर दर्ज किया, जिसमें कि मेरी मम्मी और बहन को अंदर करवा दिया लड़कियों ने। और उसके बाद जो है हम घर से भागे हुए थे।
तो घर से भागे हुए थे। उसके बाद जो है ना, जो जब लड़की मेरे घर पे रह रही थी उस दरमियान सोलह तारीख आठवीं महीना में जो डकैती किया मेरे घर में, उसमें सोना चांदी सब लूट के मवेशी उवेशी दो गाड़ी के साथ जो है गेहूँ वहूँ मूँग वूँग का बोरा था, सारा लूट के वो लेके यहाँ से जा रहे थे। जिसमें कि प्रशासन को फ़ोन किए, तब प्रशासन ने खुद आया और प्रशासन ने मेरा मवेशी जो था और अनाज जो था वो उतरवाया, लेकिन लड़की ने सोना चांदी लेकर के यहाँ से फरार हो गई। तो
उस दिन से लड़की आपके पास नहीं आई है।
नहीं, उस दिन से लड़की मेरे पास नहीं आई है।
अच्छा, एक चीज़ हम जानेंगे कि ये शादी जो आप बात हुई है या पकड़ के जैसे भी हो, आप शादी कब किए हैं और आज से कितना दिन पहले का बात है ये?
हम्म। हम्म हम्म। ये छः सात महीने पहले की बात है।
तो आपके ऊपर एक और आरोप है उनका कि दिल्ली में हम लगभग साल दो साल रहे हैं, दिल्ली में साल दो साल रखा है, मेरे तीन दो बच्चे हैं उनका, ये ये सब कहाँ से है?
हाँ। जी।
जब शादी छः महीना में फिर बच्चा कैसे हुआ?
नहीं, वो जो आरोप हम पे लगा रही है कि चार साल हमको लुधियाना में रखा है, ये सरासर उनका झूठ है।
हम्म। हम्म।
हाँ।
ये बच्चा फिर बच्चा कहाँ से आया?
हाँ, वो जो लड़की बता रही है कि दो बच्चा है संतोष कुमार का, संतोष मंडल का, जो कि सरासर झूठ है। उनका दो नहीं तीन बच्चा है, जो कि तीन बच्चा है।
अच्छा, तीन बच्चा है। हाँ।
हाँ, जो कि जानकारी इस सब कांड होने के बाद हमको हुई।
ये ये ती अच्छा, ये बच्चा आपका नहीं है।
हाँ, नहीं, बिल्कुल नहीं है।
हाँ।
ये ये अभी तक जो हम बता रहे थे ये लड़की है, ये लड़की नहीं औरत है।
अच्छा।
हाँ, इसका शादी पूर्व सिंहेश्वर में हो चुकी थी।
अच्छा।
हाँ, तो हमको ये सब बात जानकारी बिल्कुल भी नहीं थी। अभी जो ये लड़की हम पे आरोप लगा रही कि हमको दो गो बेटी है, हम कहाँ से कमा के खाएंगे, तो ये मेरा बच्चा बिल्कुल भी नहीं है। और वो लड़की को दो बच्चा नहीं तीन बच्चा है।
अच्छा अच्छा।
एक आठ साल की है, एक पाँच साल की, एक तीन साल की है। हाँ।
फिर भी मतलब इतना मत तीन बच्चा होने के बावजूद आप पैसा मांगने जाते हैं, फिर उनका भाई आपसे ज़बरदस्ती शादी करवा देता है और आ, फिर उसके बाद भी आपको ब्लैकमेल करके खींचते रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म
तो इस बात को लेकर के आप प्रशासन से इस मामले में क्या चाहते हैं?
हाँ हाँ हाँ। हम प्रशासन से ये चाहते हैं कि जो न्याय के हित में हो, वही हम चाहते हैं कि जो जो लड़की हम पे आरोप पे आरोप जो लगा रही है, ये सरासर झूठ है और सच का साथ दिया जाए। हम यही अनुरोध करेंगे प्रशासन से भी। और जो
अगर इसमें आपकी गलती हो तो?
हाँ, मेरी गलती हो तो जो कोर्ट न्याय करेंगे उस हिसाब से हम रहेंगे। हाँ, जो कोर्ट का आदेश होगा उस हिसाब से हम चलने के लिए तब भी तैयार थे और आज भी तैयार हैं।
आपको संतोष जी का एक एक बात हमने सुनाया और आपको यकीन हो गया होगा कि आजकल की लड़कियां केवल शिक्षा ग्रहण करती है और शिक्षा में जो है वो संस्कृति और सभ्यता और जो है उसको समाज में किस तरह से चलना चाहिए, ये चीज़ गार्जियन के द्वारा नहीं दिया जाता है। शिक्षा ग्रहण करते करते जो है वो अपने आप को इतना बड़ा ज्ञानी समझ बैठती है कि एक परिवार नहीं कई परिवार को बर्बाद करने में बहुत अहम भूमिका निभा लेती है। और आप इनका बात सुन के तो आप दंग रह गए होंगे कि एक लड़की जो पहले से ऑलरेडी उनको तीन तीन बच्चा था, जिसका शादी पहले ही हो चुका था, वो फिर से दूसरा शादी कर लेती है इनसे और इसके बाद इनके ऊपर आरोप लगाती है कि हमारे साथ लुधियाना में रहा और छः महीना में दो बच्चा हो गया। आप इस बात को भी सोच सकते हैं कि छः महीना में दो बच्चा कैसे हो सकता है। तो इस तरह की धा मतलब कुरीतियाँ हमारे समाज में है। और इतना नहीं नहीं इनके साथ जो है बहुत सारी घटनाएं को अंजाम देती है। इनकी माँ और जो है बहन को भी जेल जाना पड़ता है। ये तमाम चीज़ करने के बाद घर में वो अकेले रहती है। इनके यहाँ से जो भी है अनाज उनाज जो भी है सब लेके जो है वो फरार हो जाती है। इनका तो आरोप है कि तीन लाख का गहना वहना भी जो है ज्वेलरी का जो भी सामान था वो भी ले जाने में वो सफल रहती है। तो इस तरह की भी लड़कियां हमारे समाज में हैं। तो हम यहाँ के प्रशासन से चाहेंगे कि इस मामला को संज्ञान में लेते हुए जो दोषी है उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और इस तरह की घटना फिर दोबारा ना हो, इसके लिए दोषी को कार्रवाई होना ज़रूरी है। बाकी आप लोग इस वीडियो को देख रहे थे, इसको देखने के बाद आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया बनती है कमेंट बॉक्स में जाके राय ज़रूर देंगे। धन्यवाद।